हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे कि आपके जो पार्टनर हैं वो आज सुबह सुबह आपके बारे में क्या सोच रहे थे, क्या फील कर रहे थे, उनके इमोशंस क्या थे, फीलिंग्स क्या थी आपके लिए। ठीक है, रीडिंग का टॉपिक हमारा यही रहेगा और आज की रीडिंग में हम फुल कवर करने वाले हैं। देखेंगे कि आपके पार्टनर जो है क्या फील कर रहे थे, क्या सोच रहे थे और क्या कुछ उनका नेक्स्ट एक्शन होगा आपके लिए। ठीक है, सो ये चीज़ें हम आज की अपनी इस रीडिंग में कवर करने वाले हैं। तो I hope आप सब जो है मेरे साथ बने रहिएगा इस रीडिंग में, क्योंकि ये रीडिंग जो है जनरल रीडिंग होगी और कलेक्टिव होगी, इस बात का पूरा ख्याल रखना है आपको। ओके, तो चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। ओके, गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स, मुझे गाइड करें मेरे व्यूवर्स के लिए, मुझे गाइड करें एंजल्स। ओके ओके, मुझे गाइड करें एंजल्स। ओके, गाइड करें एंजल्स। ओके, गाइड करें। ओके, सो वो क्या फील कर रहे थे आज सुबह सुबह, ये हम सबसे पहले कार्ड निकालते हैं। ट्विन फ्लेम टेलीपैथी का कार्ड है, first card, release your past, stability, manifest, love beliefs. Okay, और देखते हैं वो क्या सोच रहे थे, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर आज सुबह सुबह क्या सोच रहे थे। Get to know each other, answer arriving, second chances. Okay, this could be the one, And expect miracle. Okay, bottom of the deck, kids का कार्ड है बॉटम ऑफ द डेक, ठीक है। सो, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है सबसे पहले आपके पार्टनर आज सुबह सुबह क्या फील कर रहे थे। तो सबसे पहले कार्ड है ट्विन फ्लेम टेलीपैथी का कार्ड, जो कि बता रहा है कि आपके जो पार्टनर है ना काफ़ी स्ट्रांगली आपके लिए फील करते हैं। ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांगली फील करते हैं और इनको हर वक्त ये महसूस होता है कि आप इनसे कुछ कहना चाहते हो, आप इनसे कुछ बताना चाहते हो, आप इनसे कनेक्ट होना चाहते हो, ठीक। ये पर्सन की फीलिंग्स मुझे दिख रही हैं कि ये पर्सन को हर सुबह मैं देख पा रही हूँ या हर शाम कह सकते हैं कि आपके पार्टनर को आपकी याद आती है। ये पर्सन को हर सुबह इसलिए याद आती है क्योंकि इनको लगता है कि आप कुछ ना कुछ जो है ना इनको टेलीपैथी के थ्रू जो है ना मैसेजेस भेजने की कोशिश ज़रूर करते हो। मैसेजेस भेजने की मतलब कि आपको जो है ये पर्सन जो भी जो भी ये पर्सन आपके लिए फ़ील करते हैं उसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ चेंजेस है ना ये पर्सन के अंदर मुझे दिख रहे हैं। पेज ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी। सो यहाँ पे ये दिख रहा है कि पर्सन कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि ये पर्सन फील करते हुए दिखाई दे रहे हैं, पेज ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। सो यस, इस पर्सन के अंदर वो काफ़ी पैशन दिख रहा है मुझे, एक ऐसी एनर्जी दिख रही है जहाँ पे ऐसा पर्सन मुझे दिख रहा है ना जो कि काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक एनर्जी में है आपसे बात करने के लिए, ठीक है। मुझे ऐसा दिख रहा है, ऐसा फील हो रहा है कि आपके जो पार्टनर है ना आपको लेकर के काफ़ी एक फोकस होने वाली एनर्जी को फील करते हुए ये पर्सन मुझे नज़र आ रहे हैं। यस, मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन को आपसे रिलेटेड कुछ सपने भी आते रहे हैं और मुझे यहाँ पे वो सपनों में इन्वॉल्व होना आपका वो ख़ास तौर से मुझे नज़र आ रहा है, ठीक है। मुझे ये भी दिखता है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में है ना जो भी है जो भी है काफ़ी क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। ये पर्सन की एनर्जी बता रही है। ये पर्सन चाहते हैं कि कोई भी कुछ भी बात छुपी हुई ना रहे, ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि ये पर्सन की एक्सपेक्टेशंस आपको लेकर के काफ़ी ज़्यादा है। ओके, काफ़ी ज़्यादा है, थोड़ी बहुत नहीं है, बहुत ज़्यादा है। <laughs> ठीक, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि जो पर्सन है ना काफ़ी इनसिक्योर फील करते हैं जब आप इनसे बात नहीं करते हो। देखो यहाँ पे ये दिख रहा है कि ये पर्सन जो है ना आ, ये पर्सन कोई गेम नहीं खेलना चाहते हैं आपके साथ, कोई टाइम पास नहीं करना चाहते। ये पर्सन की फीलिंग्स ऐसी हैं कि इनको बस मिलना है, इनको बस आपके साथ वो ग्रोथ दिखाई देती है, आपके साथ जो एक होता है ना कि लाइफ को एक बहुत ही अच्छे तरीके से आ, मनाया जा सकता है, ठीक है, वो जो है ये पर्सन के अंदर मुझे नज़र आ रहा है। ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा आपको लेकर के फील करते हैं और नंबर टू और नंबर टू यहाँ पे एकदम से दिख रहा है कि ट्विन फ्लेम कनेक्शन काफ़ी ज़्यादा आपके पार्टनर को फील होता है आपके लिए, ठीक है, आपके साथ। Release your past. Okay, so ये पर्सन की ऐसी भी एनर्जी है जहाँ पे कहीं ना कहीं इस पर्सन को ये ज़रूर फील होता है कि इनको जो है ना अपने पास्ट को रिलीज़ कर देना चाहिए, ठीक है। ये सब वॉन्ड्स का कार्ड है। सो यस, इस पर्सन को ऐसा फील होता है कि इनको अपने पास्ट को रिलीज़ कर देना चाहिए। क्यों रिलीज़ कर देना चाहिए? क्योंकि पास्ट की कुछ चीज़ें ऐसी हैं, जैसे कहते हैं ना कि पुरानी बातों को, पुराने मुद्दों को जितनी जल्दी भूल सको उतनी जल्दी भूल जाना बेहतर होता है। क्यों? क्योंकि ये सारी चीज़ें जो होती हैं ना, लाइफ को बार बार डिस्टर्ब करती रहती हैं, लाइफ को बार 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 एहसास दिलाती रहती है कि तुम गलत हो, तुम गलत हो, तुम गलत हो, है ना। तो वो गलत जो है ना, वो होना यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर को डिस्टर्ब करता है। तो यहाँ पे ये पर्सन की फीलिंग्स ऐसी हैं कि ये पर्सन पास्ट को पूरी तरीके से रिलीज़ कर देना चाहते हैं और एक न्यू बिगिनिंग, एक नए डायरेक्शन की तरफ चलना चाहते हैं। मुझे ये पर्सन का दिख रहा है कि ये पर्सन को ये ज़रूर फील हुआ है कि आ, ये कुछ टाइम अपना जो ध्यान है ये कहीं और लगा रहे थे, लेकिन वैसी जगह लगा रहे थे जहाँ से इनको कुछ रिज़ल्ट नहीं मिलता। यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा जो है डिले कर चुके हैं आपके साथ आने में, काफ़ी वक्त ले लिया है इन्होंने, काफ़ी वक्त बर्बाद कर दिया है इन्होंने, आपका भी इनका भी, है ना। तो अब जो है ना वो वक्त बर्बाद नहीं करना है, अब आपके साथ आना है, अब आपके साथ रहना है। अब जो है मैं देख पा रही हूँ कि अब आपके साथ रह करके इस रिश्ते को बनाने में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट आ रहा है आपके पार्टनर को। ये पर्सन की फीलिंग्स है, है ना, इस पर्सन की फीलिंग्स मुझे नज़र आ रही हैं कि आपके लिए है। ओके, स्टेबिलिटी का कार्ड क्यों है एंजल्स? Six of swords. ये पर्सन स्टेबल रिलेशनशिप की फीलिंग्स रखते हैं आपके लिए, आपके साथ। ये चाहते हैं कि रिलेशनशिप को हील किया जाए, रिलेशनशिप को ऐसे नहीं छोड़ा जाए जैसे कि बीच चौराहे पे छोड़ देना, रिलेशनशिप का फ्यूचर क्या होगा क्या नहीं होगा उसकी कुछ खबर न रखना। सो वो नहीं चाहते हैं आपके पार्टनर। ये पर्सन चाहते हैं कि चलो ठीक है, गलती हुई हुई, रिलीज़ करते हैं, लेकिन फिर से एक स्टार्ट तो करते हैं ना, फिर से एक एक न्यू बिगनिंग करते हैं, वैसी न्यू बिगनिंग जहाँ से हमें सब कुछ मिल सके, है ना।
तो आपके पार्टनर काफ़ी अकेलापन फील कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा अकेलापन, इसीलिए ये पर्सन स्टेबिलिटी चाहते हैं, ये पर्सन आगे बढ़ना चाहते हैं। और यहाँ पे दिख रहा है कि जो भी अननेसेसरी चीज़ें हैं रिलेशनशिप में, जो भी आ, कहते हैं ना कि राई का पहाड़ बना देना, जो कि राई का पहाड़ बन चुका है उसको ख़त्म करना चाहते हैं ये पर्सन। ये नहीं चाहते हैं कि छोटी-छोटी बातों को बड़ा मुद्दा बनाया जाए और बड़े मुद्दे बना करके लड़ा जाए एक दूसरे से, बिल्कुल भी नहीं। ये पर्सन उस मुद्दे को ही ख़त्म कर देना चाहते हैं। मैं देख पा रही हूँ कि इस पर्सन को आगे बढ़ना है, फ्यूचर बनाना है, तो हील करना पड़ेगा, है ना। तो स्टेबिलिटी, स्टेबल रिलेशनशिप के लिए यहाँ पे इनको हीलिंग की ज़रूरत है। यहाँ पे दिख रहा है कि आगे बढ़ने की चाहत तो बहुत है, लेकिन आगे बढ़ने के लिए बहुत कुछ करना भी पड़ता है और बहुत कुछ करना भी पड़ेगा, ठीक है। वो एनर्जी मुझे काफ़ी ज़्यादा फील हो रही है आपके पार्टनर के अंदर, ठीक है। आपके पार्टनर की फीलिंग्स हैं कि चलो जो हुआ सो हुआ, है ना, अब आगे बढ़ते हैं। Manifest three of pentacles, okay, bottom of the deck temperance की एनर्जी है, ठीक है। सो uh, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है आपके कार्ड्स में कि आपके जो पार्टनर हैं टेम्परेंस की एनर्जी बहुत ही अच्छी एनर्जी है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी एनर्जी। ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके जो पार्टनर है ना, आपके साथ एक जो मैनिफेस्टेशन की एनर्जी है, कह सकते हैं कि मैनिफेस्टेशन की एनर्जी है या मैनिफेस्ट करने की चाहत जो है, है ना, वो काफ़ी ज़्यादा हो रही है आपके पार्टनर के अंदर। यहाँ पे दिख रही है कि ये पर्सन को फील हो रहा है कि आप थर्ड पार्टी में चले गए हो या थर्ड पार्टी के साथ अगर इन्वॉल्व हो गए हो तो वहाँ से आपको निकालना है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि इनको लगता है कि आप जो है प्रॉमिस करते हो इनके साथ आने के लिए, इनसे बात करने के लिए या फिर मिलने के लिए, लेकिन फिर वो वो आप पलट जाते हो। क्यों पलट जाते हो? इनको आप में प्रॉब्लम दिखाई देती है। इनको लगता है कि जो है ना आप अपनी लाइफ में बहुत बिजी हो गए हो, इनके ऊपर ध्यान नहीं दे रहे हो। सो ये पर्सन आपका ध्यान चाहते हैं, ये पर्सन को जेलसी हो रही है जब आप जो है इनके ऊपर बिल्कुल भी फोकस नहीं कर रहे हो, बिल्कुल भी फोकस नहीं। इनको रद्दी के भाव एक होता ना कि आ, आ, रद्दी के मोल है ना, वही समझ रहे हो आप। अब सिर्फ दिखाने के लिए, रियलिटी में ऐसा नहीं है, ठीक है। यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर को लगता है कि मेरी वैल्यू वो भूल गई है या भूल गया है, सो मेरी वैल्यू को उसे पता चलाना पड़ेगा। सो ये पर्सन जो है ना यहाँ पे मैनिफेस्ट करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। बहुत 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 ज़्यादा मैनिफेस्टेशन काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रही है यहाँ पे, काफ़ी स्ट्रांग लेवल की मैनिफेस्टेशन नज़र आ रही है। यहाँ की एनर्जी के अनुसार से मैनिफेस्ट करते हुए आपके पार्टनर मुझे नज़र आ रहे हैं। लव बिलीव्स का कार्ड क्यों है यहाँ पे?
लव बिलीफ्स का कार्ड क्यों है यहाँ पे? टेम्परेंस, यस, पुरानी बातें, पुरानी यादें, पुरानी एकदम से पुराने ख्वाब, एकदम पुरानी चीज़ें जो है ना आपके पार्टनर को काफ़ी ज़्यादा परेशान कर रही हैं, काफ़ी परेशान कर रही हैं। ये पर्सन को बहुत बेचैनी हो रही है आपसे मिलने की, आपसे बात करने की, आपसे एक होता है ना कि फेस टू फेस कन्वर्सेशन होना, है ना। देखो ये पर्सन को पेशेंस रखना पड़ेगा। ये पर्सन को फील हो रहा है कि मुझे मिलना है या मुझे बात करनी है या मुझे उसकी तरफ जाना ही है, अपने प्रपोज़ल को एक्सेप्ट करना है या अपने प्रपोज़ल को देना है, तो मुझे उसकी तरफ जाना होगा, मुझे उसकी तरफ एक्शन लेना होगा, ठीक है। लेकिन ये पर्सन ले नहीं पा रहे हैं, प्रॉब्लम ये भी आ रही है, ठीक। सो ये दिख रहा है मुझे। ये पर्सन क्या सोच रहे थे आज सुबह सुबह, तो सबसे पहला कार्ड आया है get to know each other. So ये पर्सन सोच रहे थे आज सुबह सुबह कि सबसे पहले तो एक दूसरे को जानना ज़रूरी है, है ना। रियलिटी क्या है क्या नहीं है, एक दूसरे को जानना ज़रूरी है, क्योंकि इस तरीके का पेन बर्दाश्त करना कोई नॉर्मल सी बात नहीं है, है ना। इस तरीके का पेन बर्दाश्त करना कोई नॉर्मल सा तो है नहीं। तो ये रोने से रिश्ते ठीक नहीं होते हैं, रोने से रिश्ते कोई ठीक नहीं होते, कोई भी रिश्ता हो, ठीक है। जब प्यार करते हैं आप दोनों तो ये रोना धोना क्यों, है ना। तो यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन को फील हो रहा है कि नहीं, रोना तो बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। भले ही हालात सही नहीं है, भले ही मेंटली डिस्टरबेंस हो रही है, भले ही कुछ भी हो रहा है, लेकिन यहाँ पे जो है ना अब टाइम है क्या, अब टाइम है अपने आप को स्पिरिचुअली ग्रो करने का, अब जो है स्पिरिचुअली अपने आप को इन्वॉल्व करने का, अब जो है लाइफ में आगे बढ़ने का वक्त आ गया है। अब आपके पार्टनर यही सोच रहे हैं कि नहीं, अब जो है ना यहाँ पे द लवर्स की एनर्जी है, द लवर्स की एनर्जी यानी कि एक न्यू बिगनिंग है ना, न्यू बिगनिंग की एनर्जी मुझे काफ़ी ज़्यादा क्लियर दिखाई दे रही है, ठीक है ना, काफ़ी ज़्यादा। और न्यू बिगनिंग करनी है आपके पार्टनर को, आ, ऐसा मुझे फील हो रहा है। और आंसर अराइविंग, आंसर अराइविंग, ये पर्सन की एनर्जी दिख रही है। आंसर अराइविंग के साथ डेविल की एनर्जी गिर गई है, सो डेविल की एनर्जी को लेना पड़ेगा हमें। सो यहाँ पे दिख रहा है कि देखिए आप दोनों के बीच में कहीं ना कहीं कुछ डिस्टर्बेंस ज़रूर है। आपके पार्टनर को आंसर मिल भी रहे हैं एंजल्स की हेल्प के द्वारा, है ना, फिर भी इनका मन नहीं मान रहा है, इनका मन निगेटिव थॉट्स को एक्सेप्ट कर रहा है, निगेटिव थॉट्स को क्रिएट कर रहा है, निगेटिव थॉट्स में ही चला चला जा रहा है। यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर को एक आपके तरफ जो होना चाहिए, जिसे कहते हैं ना कि आपके तरफ एक वो दौर होना चाहिए, या कहें तो आपके तरफ वो आपके पार्टनर आने चाहिए, ठीक है, लेकिन वो पार्टनर आपके तो आ ही नहीं रहे आपके तरफ, है ना, तो वो प्रॉब्लम हो रही है। यहाँ पे दिख रहा है कि थोड़ी सी आपके पार्टनर के मन में निगेटिविटी भी काफ़ी ज़्यादा है, ठीक, निगेटिविटी भी काफ़ी ज़्यादा है और निगेटिव थॉट्स को लेकर के आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं, ठीक है। Second chances, five of cups, okay. मुझे ये फील हो रहा है कि देखिए, एक तो आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा मिस करते हुए दिखाई तो दे ही रहे हैं, लेकिन ये पर्सन को ये भी फील हो रहा है, ये पर्सन ये भी सोच रहे हैं कि क्या करूँ मैं, पास्ट को लेकर के रोना रोऊं या फ्यूचर की तरफ मैं देखूं, आगे बढ़ूं, फ्यूचर की तरफ, चूँकि इनको आगे बढ़ना होगा, ठीक है, क्योंकि फ्यूचर इनका है लेकिन इनको दिख नहीं रहा है। यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन को सेकंड चांस चाहिए आपसे, ये पर्सन सोच रहे हैं कि सेकंड चांस लेके देखता हूँ, देखता हूँ कि क्या होता है क्या नहीं होता है, वो मुझे माफ़ करती भी है कि नहीं करती है, या करता है कि नहीं करता है, उसके बाद देखते हैं कि क्या होता है क्या नहीं होता है। क्योंकि ये पर्सन चाहते हैं दिल से, दिल से आपके साथ आना चाहते हैं। अगर मैं देखूँ ना तो दिल से इनका साथ आना मुझे नज़र आ रहा है, दिल से ये पर्सन आपके तरफ आते हुए मुझे काफ़ी ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं। दिल से ये पर्सन आ कर के यहाँ पे आपको एक्सेप्ट करना चाहते हैं, ठीक है। मैं देख पा रही हूँ कि सेवन ऑफ वॉन्ड्स का card and you could be the one दिख रहा है। तो यहाँ पे दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर को ये ज़रूर लग रहा है कि यस, आप इनके पार्टनर हो या आप इनके सोलमेट हो या आप ही इनके uh, साथी हो, ठीक है। लेकिन मैं ये भी देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर को थोड़ा बहुत जो एक होता है ना कि आपकी अटेंशन चाहिए, ठीक है, लेकिन इसके लिए ये पर्सन को काफ़ी कुछ चीज़ें जो है ना करनी होंगी। ये पर्सन थोड़ा सा अपने आप को मेंटेन कर रहे हैं, थोड़ा सा अपने आप को एक होता है ना कि मेंटली फ्रेश कर रहे हैं और फ्रेश करके एक होता है ना रिलेशनशिप को सही करना, तो वो करते हुए ये पर्सन मुझे नज़र आ रहे हैं। टेन ऑफ स्वॉर्ड्स का कार्ड। सो यस, ये जो पर्सन है यहाँ पे एक मिरेकल होने का वेट कर रहे हैं। यहाँ पे दिख रहा है कि टू ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, यहाँ पे दिख रहा है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच का जो रिश्ता है ना, ये काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत हो सकता है, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत हो सकता है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये पर्सन ये सोचते हुए दिखाई दे रहा है कि काश कुछ ऐसा हो जाए जो कि हम दोनों के बीच में जितनी गैपिंग आई है वो गैपिंग ख़त्म हो जाए कम से कम, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग में मुझे यही दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर को थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो रही है आपके कार्ड्स के अनुसार से, ठीक है। सो अभी ये पर्सन एक्शन तो नहीं लेंगे क्योंकि यहाँ पे ये पर्सन अभी आपका वेट कर रहे हैं, ठीक। सो ओवरऑल रीडिंग में यही दिख रहा है मुझे। तो चलिए फिर करते हैं रीडिंग को ख़त्म, मिलते हैं फिर किसी नई रीडिंग में। तब तक के लिए अगर आप मुझसे पर्सनल tarot reading लेना चाहते हैं या फिर सीखना चाहते हैं tarot का रीडिंग, क्लासेस स्टार्ट है, आप अभी भी इनरोल कर सकते हो उसमें। फटाफट करके बुकिंग को कंफर्म कर लीजिए। मिलते हैं फिर आपसे किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।